हेलो फ्रेंड्स वेलकम दूदा सेलेक्शन क्लासे तो आज दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं एलजेब्रा का एक इंपोर्टेंट कंसेप्ट एंड यह दोस्तों सीरीज कंट्यूनी रहेगी जब तक दोस्तों इस तरह के मैं जितने भी questions हैं जो से मिलते जुलते हैं सारे complete करा दूँगा यह दोस्तों पहला बहुत basic सा concept है इसके बाद दोस्तों इससे related जितने भी concept है वो upcoming videos में दोस्तों discuss करेंगे हम लोग तो if you want to subscribe me then you can subscribe my channel and it will be helpful for your upcoming examination like CAT, Z and other MBA examination okay so let us start solution तो यहां पर दोस्तों बड़ा simple सा है कि यहां पर दोस्तों देन लिग गया 10 identical chocolates है ठीक है 10 identical chocolate system में कुछ भी ले सकता है ठीक है तीन चेल्टन में माटने तो माल लेते हैं दोस्तों children है हमारे पास ABC तीन बच्चे है और इनको मिला के दोस्तों 3 children देनी है यह condition है अब 300 3 children देनी है लेकिन अभी कोई condition नहीं गभने आपको simple वो दिया कि किसी को 0 भी मिल सकते है all online we deal inlining लिए अप कितने तरीचे से दोस्तों काड़ सकते है eo form दोस्तों कूछ लोग बता देते लेकिन आपको पीच्ची का concept समझेना सी है so that formula की जरुवती न पड़े ठीक है आप दोस्तों मैं आपको समझाने का प्रियास करता हूँ तो माल लेते हैं दोस्तों 10 चॉकलेट है c1, c2, c3, c4, c5, c6, c7, c8, c9, c10 ठीक है अब दोस्तों यह तो 10 अगर मेरा दोस्तों मन है मैं कहीं भी प्लस लगा सकता हूँ जैसे मैंने आपसे बताया आप किसी को कुछ भी नहीं देना चाहते है तब भी आपकी दोस्तों मरजी है ठीक है c8, c8, c9, c10 ठीक है मैं दोनों प्लस यहां पर लगा दूँगा यहां के लगाने का मतलब क्या है कि A को भी 0 मिली है दोस्तों B को भी 0 मिली है सारी के सारी चॉकलेट C को मिल गई ठीक है यह दोस्तों B के लिए था C को सारी चॉकलेट मिल गई तो कहने का मतलब क्या ह दोस्तों कि आपको plus sign को use करना है as a partition ठीक है as a partition आपको सोच के बताओ कि यहीं मुझे दोस्तों 10 चॉक्लेट डिवाइट करना तो मुझे plus करके करना पड़े क्या तो दोस्तों मेरे पास total elements कितने आगए अब दोस्तों 9 10 11 12 कितने होगे दोस्तों 12 होगे ठीक है 12 elements होगे अब इसको आपको distribution का यदि मैं बात करता हूँ तो दोस्तों distribute कैसे करते हैं just hold on मैं आपको बता देता हूँ pen select कर लेता हूँ ठीक है अब दोस्तों distribution की मैं बात कर रहा हूँ तो आपके पास total element कितने होगे 12 बारा factorial वे से दोस्तों आप इनको arrange कर सकते हैं यदि दोस्तों आपको इंबात पता है कि factorial में 12 factorial आपके पास आगया तो इसमें identical कितने हैं तो 10 तो दोस्तों एक जैसे identical हैं बहुत बढ़ी है और दोस्तों दोस्तों आपके plus के sign है प्लस के sign कितने 2 तो जो दोस्तो objects होते हैं यदि हम n objects है हमारे पास उसमें से r identical है औक ऐसके से दो सो में से r identical है تو distribution के जिए में बात करते हूं दोस्तो n factorial upon r factorial जो identical है उससे दो सब्दोस आपको divide करना होता है तो same income मैंने हपी किया है तो that is 12 factorial upon 10 factorial इंटू 12 factorial ठीक है अब दोस्तों इसको यदि आप गौर से देखोगे तो फैस्टों सॉल्व करके बता दिदो फिर दोस्तों इसके पीछे का जो फॉर्मला वो कैसे आता बताऊंगा तो 12 इंटू 10 इंटू 10 factorial इंटू 10 factorial तो यह दूसरे को मार देंगे यहां से दोस्तों टू फैक्टूरियल का वंदर टू होता है तो दोस्तों कुल 66 तरीके से मैं इन चॉकलेट को डिवाइड कर सकता हूं तो कितने तरीके से 66 तरीके से ठीक है अब दोस्तों जो फॉर्मला है वो कैसे आता हो भी आपको समझना चाहिए क्योंकि दोस्तों आपके पास लिखा था 12 factorial एक मिनिट दोस्तों इसको इटाते थे आप n की वैल्यू 12 रखते हो आर की वैल्यू 2 रखते हो तो क्या मिलेगा दोस्तों आपको 12 factorial अपॉन 10 factorial इंटू दोस्तों दो d यह दोस्तों कुछ n identical objects है अब दोस्तों formula derive करने जा रहा हूं उसको समझ लेना ठीक है तो यहां पर दोस्तों एक मिनिट तो यहां पर दोस्तों हमिरे पास जो है चार बंदे हैं जिनके उपर दोस्तों मुझे n identical object देने हैं तो इस वाले formula के according दोस्तों जो अगर मैं पिछल दोस्तों के बताओ कि यहां पर क्या क्या चीजें किसको रीप्रेजेंट कर रही है ठीक है यह दोस्तों बड़ी important बात है आप इसको समझ जाओगे तो आपके लिए distribution आसान हो जाएगा हने वाले वीडियो के लिए तो 10 तो दोस्तों रीप्रेजेंट कर रहा है इसको ठीक है तो यदि दोस्तों मेरे पास 4 बंदे हैं और अब्जेक्ट इडेंटिकल उनको distribute करना तो आप क्या लिखेंगे एन प्लस आर माइनस वन एन प्लस आर माइनस वन प्लस आर माइनस वन पहले आर की जगह 4 रख देते हैं आपको confusion हो जाएगा थोड़ा सा ठीक है क्योंकि आर की ब्लस छी प्लस डी एन दोस्तों यहां पे हैं के पास r थक चली आज़िए भर तो आपके पास r objects है ओबजेक्स दोस्तों identical नहीं है फिर यह एन दोस्तों आपके पास एन आइदेंटिकल उपजेक्स है एन अटिकल आ थिक्ट्स ठीक है यह एनडेंटिकल object so distribution कितने तरीके से होगा distributor अभी दोस्तों कोई condition नहीं है आप किसी को 0 भी दे सकते हो अभी कोई distribution पर condition नहीं है तो यह दोस्तों normal distribution है means anyone के take 0 to maximum n value सबको दोस्तों आप 0 से maximum n कुछ भी दे सकते हो ठीक है आपका मन है इसमें दोस्तों अभी कोई condition नहीं है यह दोस्तों फॉर्मला बन जाएगा एन प्लस आर माइनस वन सी आर माइनस वन सो आई होब दोस्तों यह जो distribution आपको समझ में आ गया होगा इसी तरह के खुबसूरत concept के लिए चैनल को for mathematics ठीक है सब्सक्राइब सब्सक्राइब की स्पेलिंग भी किला तो लिख दी कोई बात नहीं ऐसा नहीं आती नहीं आ रहती है ठीक है सब्सक्राइब तो थेंक यू और सी यू इन नेक्स वीडियो बाइ टेक केर